आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेब सीरीज मानवत मर्डर्स के बारे में ये वेब सीरीज सोनी लिव पर अवेलेबल हुई है ये वेब सीरीज माराथी और हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है अब ये सीरीज बेस्ट है on a real incident जो महाराश्ट्रा के मानवत नाम के गाउ में हुआ था 1972 में और इस सीरीज को डारेक किया है आशिश बेंडे ने, प्रोडूस किया है महेश कोठारे और उनके बेटे अधिनात कोठारे ने और इस वेब सीरीज में ज्यादा तर्माराथी कालाकारी आपको दिखाए देंगे जैसे की अशुतोष गोवारिकर, मकरन आनास पूरे, सोनाली कूल करनी, सही तामभन कर तो बिना किसी स्पोईलर के हम जानेंगे कैसी है ये वेब सीरीज अब जैसा मैंने कहा कि ये सीरीज एक रियल इंसिडेंट के उपर बेस्ट है, जो खून हो रहे थे मानवत गाउ में तो एक के बाद एक साथ खून होते है और वहां की लोकल पूलिस इन्विस्टिगेशन ठीक से नहीं करती तो इस केस को हैंडल करने के लिए क्राइम ब्रांच मुंबई से रमकान कुलकरनी आते है मानवत में अब रमकान कुलकरनी वही है जिनोंने मुंबई में सीरील किलर रमन रागों को भी पकड़ा था तो जब रमाकान कुल करनी उस गाव में आते हैं तो वो शुरू से जांच करते हैं सभी मर्डर्स की उनको पहले से ही शक था कि ये सभी खून ब्लैक मैजिक के चलते हो रहे हैं क्योंकि इन सभी खून का पैटर्न एक ही था छोटी बच्चियों को मारना और एक डिस्टर्बिंग चीज भी मेंशन की जाती है उन डेट बॉडिस के साथ जैसे जैसे इन्विस्टिकेशन आगे बढ़ती है नए नए ट्विस्ट सामने आते हैं जिसे आप इंजोई भी करते हो तो ओवराल मानवत मर्डर्स एक क्राइम थ्रिलर सीरीज है जो अच्छी बनाई गई है अशुदोष गौरिकर ने इस सीरीज में बहुत ही बहतर काम किया है इस सीरीज को एक बुक से एड़ैप्ट किया है जिसका नाम है फुट्प्रिंट्स ओन दे सैंड ओफ क्राइम बा से ही दिखाया गया होगा इस सीरीज में कोई एडल्ट सीन नहीं है लेकिन बहुत सारी गालिया दी गई है और डेट बॉडिस के साथ एक चीज़ की जाती है उसका मेंशन है तो मुझे ये सीरीज पसंद आई और मैं इस सीरीज को देता हूँ 3.5 स्टार्स अगर आपने ये झाल